Good morning. Myself Doctor Reeta Kumari, Department of Psychology, Marwari College, Ranchi. अब मैं आप लोगों को मनोविज्ञान की परिभाषाएं, डिफिनेशन ऑफ साइकोलॉजी पर चर्चा करूंगी। मनोविज्ञान के इतिहास तथा इसकी बदलती हुई विषय वस्तु एवं विधि और इसके संबंध में बदलते हुए दृष्टिकोण का उल्लेख किया जा चुका है, जो मैंने इतिहास में आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि मनोविज्ञान की समुचित परिभाषा देना कितना कठिन है। इसीलिए मनोविज्ञान की कोई एक ऐसी परिभाषा देना कठिन है जिससे सभी मनोवैज्ञानिक सहमत हो। फिर भी इस सिलसिले में प्रयास पहले भी जारी था और आज भी जारी है। मनोवैज्ञानिकों ने इस प्रयास से मनोविज्ञान की अनेक परिभाषाएं उपलब्ध है। इसमें कुछ परिभाषाएं अवैज्ञानिक और कुछ वैज्ञानिक। वैज्ञानिक परिभाषाओं में भी केवल कुछ परिभाषाएं ऐसी हैं जिनसे मनोविज्ञान का सही स्वरूप, सही नेचर का परिचय कुछ अंशों में मिलता है। लेकिन एक बात सभी परिभाषाओं में देखी जाती है और वह है कि सभी परिभाषाओं में मनोविज्ञान को विज्ञान माना गया है। भिन्नता केवल विषय वस्तु या विधि के संबंध में है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए मनोविज्ञान की कुछ प्रमुख परिभाषाओं पर अलग-अलग व्याख्या करेंगे। नंबर वन, मनोविज्ञान आत्मा या मन का विज्ञान है। Psychology a science of soul और माइंड, 1860। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, ये कहने से पहले यह जानना जरूरी है कि मनोविज्ञान वास्तव में दर्शन शास्त्र, फिलॉसफी की एक शाखा के रूप में था।
इसीलिए इस अवधि में मनोविज्ञान पर दर्शन का प्रभाव होना स्वाभाविक था। इसीलिए विद्वानों ने मनोविज्ञान की दार्शनिक परिभाषा दी। मनोविज्ञान की यह परिभाषा वास्तव में साइकोलॉजी के दो खंडों, दो भागों यानी साइक तथा लोगस के शाब्दिक अर्थ पर आधारित थी। साइक का अर्थ आत्मा या सोल, लोगस का अर्थ विवेचना या विज्ञान कहा गया है। बाद में आत्मा के स्थान पर माइंड शब्द का, मन शब्द का व्यवहार किया गया और अब इसकी परिभाषा दी गई कि मनोविज्ञान मन का विज्ञान है। लेकिन यह परिभाषा पूर्णतः अवैज्ञानिक थी। आत्मा का कोई निश्चित स्वरूप नहीं होता है। आत्मा को किसी भी प्रयोगशाला में अध्ययन नहीं किया जा सकता है। इसीलिए आत्मा को विज्ञान का विषय वस्तु नहीं माना जा सकता है। कोई भी व्यक्ति जब आत्मा को देख ही नहीं पा रहा है तो उसका अध्ययन वो किस प्रकार करेगा? क्योंकि मनोविज्ञान में कहा गया है कि व्यक्ति के व्यवहारों एवं अनुभूतियों का अध्ययन किया जाता है। वुंट ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान नहीं माना और 1962 में मनोविज्ञान की एक स्वतंत्र विज्ञान घोषित कर दिया। मनोविज्ञान को एक स्वतंत्र विज्ञान घोषित कर दिया। उन्होंने आत्मा या मन के स्थान पर चेतन अनुभूति को मनोविज्ञान की विषय वस्तु मान लिया। मनोविज्ञान को दार्शनिक परिभाषा को आज पूर्णतः अस्वीकार कर दिया गया है, लेकिन हम इस परिभाषा को केवल इसीलिए लेकर चल रहे हैं क्योंकि ये मनोविज्ञान की परिभाषा में क्रमिक विकास का बोध कराता है। दूसरा, मनोविज्ञान चेतन अनुभूति का विज्ञान है। Psychology a science of conscious experience. इस परिभाषा का विकास वुंट के हाथों में हुआ। वुंट नामक मनोवैज्ञानिक ने चेतन अनुभूति को मनोविज्ञान का विषय वस्तु माना।
और अंतर्निरीक्षण इंट्रोस्पेक्शन को इसकी विधि। उन्होंने बतलाया कि मनोविज्ञान चेतन अनुभूति अथवा तात्कालिक अनुभूति इमीडिएट एक्सपीरियंस का विज्ञान है। उन्होंने चेतन अनुभूति की संरचना पर बल दिया और कहा कि मनोविज्ञान चेतन अनुभूति की संरचना का अध्ययन करता है। इसी कारण इस परिभाषा को संरचनावादी परिभाषा स्ट्रक्चरल डिफिनेशंस भी कहा गया। इसके प्रमुख तीन चेतन अनुभूति को तीन तत्वों के द्वारा माना गया है। चेतन अनुभूति को तीन एलिमेंट्स बतलाए गए हैं। नंबर वन, संवेदना, सेंसेशन। नंबर टू, प्रतिमा, इमेज। नंबर थ्री, भाव, फीलिंग। सभी चेतन अनुभूतियां इन्हीं तीनों एलिमेंट्स से मिलकर बनती है। टीचनर नामक मनोवैज्ञानिक ने अपने गुरु वुंट के विचार का समर्थन किया और उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि मनोविज्ञान सामान्य वयस्क मानव, नॉर्मल एडल्ट ह्यूमन बीइंग की चेतन अनुभूतियों का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। विलियम जेम्स ने भी चेतन अनुभूति को विज्ञान की विषय वस्तु माना और उन्होंने कहा कि मनोविज्ञान मानसिक जीवन, मेंटल लाइफ का विज्ञान है, जिसमें मानसिक क्रियाओं जैसे भाव, फीलिंग, इच्छा, डिजायर, संज्ञान, कॉग्निशन आदि का अध्ययन किया जाता है। नंबर थ्री, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है। Psychology is science of behaviour. Watson नामक मनोवैज्ञानिक ने मनोविज्ञान को संरचनावादी परिभाषा से खंडित करते हुए व्यवहारवादी परिभाषा पर बल दिया। उन्होंने व्यवहार को मनोविज्ञान का विषय वस्तु माना और बाह्य निरीक्षण को इसकी विधि। बाह्य निरीक्षण का मतलब होता है एक्सटर्नल ऑब्जर्वेशन। उन्होंने कहा कि मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है। वाटसन ने भी व्यवहार को दो भागों में बांटा।
पहला भाग में उन्होंने उत्तेजना, स्टिमुलस तथा दूसरे भाग में प्रतिक्रिया, रिस्पॉन्स कहा। उन्होंने कहा कि प्रतिक्रिया अर्जित तथा जन्मजात दोनों प्रकार की होती है। उन्होंने सहज क्रिया को जन्मजात क्रिया माना, विधि के रूप में बाह्य निरीक्षण, ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन को स्वीकार किया। नंबर फोर, मनोविज्ञान अनुभूति तथा व्यवहार का विज्ञान है। Psychology is science of experience and behaviour. मनोविज्ञान की संरचनावादी तथा व्यवहारवादी परिभाषाओं के गुणों एवं दोषों का भी हम उल्लेख कर चुके हैं। इससे पता चलता है कि मानव स्वभाव की सही जानकारी न केवल अनुभूति के अध्ययन से संभव है और न ही व्यवहार के अध्ययन से, बल्कि दोनों के अध्ययन से ही संभव हो सकता है। इसीलिए मनोवैज्ञानिकों ने अनुभूति तथा व्यवहार दोनों को मनोविज्ञान की विषय वस्तु माना और कहा कि मनोविज्ञान अनुभूति तथा व्यवहार का विज्ञान है। अनुभूति में चेतन अनुभूति, अवचेतन अनुभूति और अचेतन अनुभूति तीनों शामिल होती है। इसी तरह व्यवहार में आंतरिक व्यवहार और बाह्य व्यवहार भी पाए जाते हैं। मनोविज्ञान व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन उसकी प्रतिक्रियाओं एवं चेतन अनुभूति दोनों रूपों में करता है, अकॉर्डिंग टू बोरिंग। इसी तरह लैटमैन ने कहा है कि मनोविज्ञान व्यवहार तथा अनुभूति का विज्ञान है। Psychology is the science of behaviour and experience. इस प्रकार परिभाषाएं हमेशा बदलती रही, लेकिन इन परिभाषाओं के बदलने के आधार पर भी कुछ ऐसी परिभाषाओं को रखा गया है जो कि इनके द्वारा नहीं बदली है और अंत में एक सर्वोत्तम परिभाषा के रूप में इसे शामिल किया गया। मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा है, मनोविज्ञान एक समर्थक विज्ञान है जिसके अंतर्गत किसी व्यक्ति के अनुभूतियों एवं व्यवहारों का अध्ययन वातावरण के संदर्भ में किया जाता है। धन्यवाद।